नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुप्रियो दत्ता, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है मेरा channel Homeo Care Tips में। जैसे कि आप सब जानते हैं, मैं day by day new videos publish करता हूं regarding homeopathic medicine and disease के बारे में। तो उसी संदर्भ में आज मैं आपसे बात करना चाहूँगा एक दवा के बारे में जिसका नाम है R41. R41 जो कि एक जर्मन ब्रांड की दवा है। तो इस दवा को हम लोग कहाँ और किस स्थिति पर यूज़ में ले सकते हैं, आज हम लोग ये जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं भी स्किप ना कीजिएगा, पूरी विस्तार से बताने वाला हूँ। बट उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक जरूर कर दो, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। आपका स्क्रीन का नीचे एक रेड कलर का बटन होगा, उसको प्रेस कर दीजिए और साथ ही साथ वहाँ एक बेल आइकन भी मौजूद होगा, उसको भी पुश कर दीजिए। इससे होगा ये कि मैं कोई भी नया वीडियो पब्लिश करूँ तो आप तक एक नोटिफिकेशन चला जाएगा और आप उस वीडियो से अच्छी अच्छी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। दोस्तों, ये एक बेस्ट सेक्सुअल न्यूरस्थेनिया ड्रॉप है। इस दवा को हम लोग मेल डोमिनेंट प्रॉब्लम यानी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स की लगभग सभी कंडीशंस में हम लोग यूज़ पर ले सकते हैं। मैं मेरा क्लिनिकल प्रैक्टिस की अगर बात करूँ तो इस दवा को मैं Erectile डिसफंक्शन जैसी कंडीशन हो या फिर प्रीमैच्योर इजैकुलेशन जैसी स्थिति हो या फिर स्पर्मोटेरिया और नाइटफॉल जैसी कंडीशंस क्यों ना हो, मैं इस दवा को काफ़ी यूज़ करता हूँ अकॉर्डिंग टू इट्स सिम्टम्स, और कहीं ना कहीं इस दवा से मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों दोस्तों मैं हमेशा मेरा पेशेंट से ये कंप्लेन करते हुए सुनता हूँ कि सर हमें नॉक्टर्नल इमिशन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, सीमन जो है वो इनवॉलेंटरीली डिस्चार्ज हो जाता है, या तो स्वप्न दोष के माध्यम से हो या फिर धात की वजह से हो, और इसी कारणवश हमें बहुत ज़्यादा सेक्सुअल वीकनेस रहता है। तो अब हम क्या करें? तो दोस्तों इन तमाम रीजंस में R41 को यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि सेक्सुअल वीकनेस को दूर करने के लिए जो जो दवाओं की ज़रूरत होता है वो सभी दवाएँ इस दवा के अंदर शामिल किया गया है। दोस्तों दोस्तों अब चलिए थोड़ा बात करते हैं इस दवा के कॉम्पोजिशंस की कि, कि कौन कौन सी दवा इस दवा के अंदर मिला हुआ है। तो दोस्तों जो सबसे पहला दवा जो इस दवा के अंदर मिला हुआ है उस दवा का नाम है एसिड फॉस। दोस्तों एसिड फॉस जो है ये एक नापुंसकता और कमजोरी का एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों अगला जो दवा है उस दवा का नाम है एग्नस कास्टस। एग्नस कास्टस उस स्थिति में बहुत अच्छा वर्क करती है जहां आपका सेक्स की इच्छा जो है बिल्कुल नील या फिर जीरो की तरह हो गया है, एकदम ख़त्म सा हो चुका है। उस कंडीशन में एग्नस कास्टस बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों दोस्तों थर्ड जो दवा इस दवा के अंदर मिला हुआ है उस दवा का नाम है चाइना। दोस्तों कमज़ोरी या फिर थकान के कारण आपको जो सेक्स की इच्छा नहीं होती है उस पर यह दवा बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों दोस्तों अगला जो दवा इस दवा के अंदर मिला हुआ है उसका नाम है कोनियम। दोस्तों अगर आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, आप चिड़चिड़े से हो गए हो और इसी कारणवश अगर आपको नापुंसकता हो गई है तो फिर कोनियम ऐसा कंडीशन में बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। दोस्तों वैसे भी कोनियम जो है हमारा ग्लैंड्स पर बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों ये ग्लैंड्स की हार्मोन सिक्रेशन को बढ़ा देती है और टेस्टिस भी जो है हमारे एक ग्लैंड है, तो दोस्तों ये टेस्टिस पे भी बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों दोस्तों अगला जो दवा इस दवा के अंदर मिला हुआ है उसका नाम है डमियाना। दोस्तों ये आपका प्राइवेट ऑर्गन्स की नसों में मजबूती प्रदान करता है, आपका जेनिटल में प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन करवा कर वहाँ का नर्व में स्ट्रेंथनिंग पहुंचाता है। दोस्तों दोस्तों नेक्स्ट जो दवा इस दवा के अंदर मिला हुआ है उसका नाम है सीपिया। दोस्तों अगर आपको बहुत ज़्यादा मानसिक थकावट रहता है और इसी कारणवश अगर आप सेक्सुअल लाइफ में अपना परफॉर्म नहीं कर पाते हो तो ऐसा, ऐसी कंडीशन में दोस्तों सीपिया बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों लास्ट जो दवा इस दवा के अंदर मिला हुआ है उस दवा का नाम है टेस्टिस। दोस्तों ये टेस्टिस जो दवा है ये टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाने में एक बहुत ही सहायक रोल प्ले करता है दोस्तों। तो दोस्तों इन शॉर्ट ये एक best male aphrodisiac sexual drop है। किसी भी तरह का सेक्सुअल प्रॉब्लम्स में काफ़ी अच्छा आउटपुट देती है अगर सही तरह इस दवा को यूज़ की जाए, अगर सभी सिम्टम्स को प्रॉपर एनालाइज करके अगर इस दवा को अगर यूज़ की जाए तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देते हुए मैंने मेरा करियर में देखा है दोस्तों। दोस्तों ये था एक short video about R41। अगर आप लोगों को ये दवा लेनी है तो फिर आप एक बार अपना नियरेस्ट सराउंडिंग में जो बेस्ट होम्योपैथी डॉक्टर है उनसे एक बार जरूर कंसल्ट करें, फिर इस दवा को लेने के बारे में सोचिए दोस्तों। ठीक है, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो फिर आप मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी और मेरा व्हाट्सअप नंबर मैं दोनों दे दूंगा, आप अगर चाहते हो तो फिर आप मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। Thank you very much for being the part of my video and have a good day.